अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे chapter number 5 factorization HCF and square roots। Exercise है 5.8, क्वेश्चन है find the HCF of the following polynomials by factor method। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है question number 7, 6x³ plus 24x² plus 6x minus 36 और सेकेंड टर्म में हमारे पास 4x³ minus 8x² minus 20x plus 24। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर फर्स्ट टर्म लेंगे, तो ये है हमारे पास 6x³ plus 24x² plus 6x minus 36। तो हमने यहाँ पर क्या करना है, हम इसे ले लेंगे 6, इसमें कॉमन लेंगे तो अंदर क्या रह जाएगा x³ plus 6 के टेबल में 24 कब आता है 4 पे, तो 6 4 ज़ा 24, x square plus 6 1 ज़ा 6 तो x, फिर माइनस 36 6 पे आता है। ठीक है, तो अब इस वैल्यू को हमने यहाँ पर क्या करना है, p of x के इक्वल कर देंगे, तो ये हो जाएगा x³ plus 4x² plus x minus 6। पिछले एक्सरसाइज की तरह यहाँ पर हमने क्या करना है, डिवाइज़र्स निकालने हैं कौन से नंबर के जिसके साथ वेरिएबल नहीं है, that means कि 6 के यहाँ पर डिवाइज़र्स निकलेंगे। So the divisors of 6 are, सबसे पहले 1 में आएगा, प्लस माइनस दोनों का हो सकता है, then 2 में प्लस माइनस दोनों का, 3 में प्लस माइनस दोनों का, 4 में नहीं, 5 में नहीं, then 6 खुद अपने टेबल में आता है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर हमने इसे कर देना है p of 1 के इक्वल। ठीक है, यानी ये हो जाएगा x is equal to 1, यानी x की जगह पर 1 वैल्यू आएगी तो p of 1 हो गया यहाँ पर। तो यहाँ पर ये 1 का क्यूब प्लस 4 1 का स्क्वायर प्लस 1 माइनस 6। ठीक है, तो ये 1 का 1 ही रहा, प्लस 4 1 ज़ा 4 ही रहा, प्लस का 1 माइनस का 6, तो ये प्लस का 4 1 और 1 ये हो गए, प्लस का 6 माइनस का 6 कैंसिल, तो रह गया 0। That means कि x minus 1 is a factor of p of x। ठीक है, तो अब हमने x minus 1 को ऊपर वाले एक्सप्रेशन से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले हम डिवाइड का जो सिंबल होता है वो बना लेंगे, बाहर लिखेंगे x minus 1 और अंदर आ जाएगी एक्सप्रेशन जो कि है x³ plus 4x² plus x minus 6। अंदर वाली फर्स्ट टर्म और बाहर वाली फर्स्ट टर्म को डिवाइड करेंगे, यानी x³ minus x जब डिवाइड होंगे तो ये हो जाएगा x 3 minus 1 जो कि हो गया x square. तो ये x square ऊपर आएगा और अब इस x square को हम माइनस करेंगे x minus 1 से, तो ये हो जाएगा x cube minus x square, तो ये आ जाएगा यहाँ पर।
अब ये प्लस का है माइनस का, ये माइनस का है तो प्लस का हो गया, ये हो गया कैंसिल। अब 4 और 1 हो गए 5, ठीक है। तो ये हो गए 5x square plus x। अब 5x square और x को डिवाइड करेंगे तो ये x जो है 2 से कैंसिल, यानी कि 5x रह गए, तो प्लस का 5x आ गया। अब 5x को हम मल्टीप्लाई करेंगे x minus 1 से, तो ये हो जाएगा 5x square minus 5x। तो 5x square minus 5x plus का है माइनस में, माइनस का है प्लस में, तो ये कैंसिल। अब 5 और 1 हो गए 6, तो यहाँ पर आ गया 6x, ऊपर से उतर आएगा माइनस 6। तो अब 6x जब x से होगा तो x x से कैंसिल, सिर्फ 6 रह जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस का 6। अब 6 को करेंगे x minus 1 से मल्टीप्लाई, तो ये हो गया 6x minus 6 1 ज़ा 6, तो ये 6x minus 6 plus का है तो ये प्लस का है तो माइनस का, ये माइनस का है तो प्लस में कैंसिल हो गए, नीचे कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। तो क्या है हमारा आंसर, जो फर्स्ट टर्म है उसका आंसर, ठीक है। तो ये आ गया x cube plus 4x square plus 6 minus x minus 6, तो जो इक्वल है ये x minus 1 के, और जो आंसर आया है वो है x square plus 5x plus 6, ठीक है। अब हमने यहाँ पर x minus 1 इसी तरह से रहने देना है। आगे हम क्या करेंगे, x square कर देंगे और 5x को अगर हम खोलें प्लस का 2x और प्लस का 3x करें तो ये हो जाएंगे 5x plus 6। इसके बाद x minus 1 इसी तरह से रहा। अब हमने यहाँ पर कॉमन लेना है तो कॉमन हम लेंगे x को, तो ये हो जाएगा x plus 2, फिर यहाँ पर प्लस 3 को कॉमन लें तो x और प्लस का प्लस रहा, 3 के टेबल में 2 पे 6 आता है तो ये हो गया 2, ठीक है। तो यहाँ पर x minus 1 common ले लेंगे x plus 2 को और x plus 3, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट टर्म का जो आंसर आया है वो ये है, यानी इक्वेशन 1, यानी फर्स्ट टर्म का हम ये कह सकते हैं, ठीक है। सेकेंड टर्म लेने से पहले अगर हम इस सवाल को अपने जो ओरिजिनल इसका जो सवाल है उससे करें, यानी कि 6x cube plus 24x square plus 6x minus 36 जो कि इक्वल हो गया 6 और x minus 1, x plus 2 और x plus 3। तो बेसिकली ये जो हमारा आंसर है वो आंसर है फर्स्ट टर्म का, ठीक है। इसके बाद हमने लेनी है अपनी second term, 4x cube minus 8x square minus 20x plus 24, ठीक है। अब हमने यहाँ पर 4 को लेना है कॉमन, तो ये हो गया x cube minus 4 2 ज़ा 8, तो x square minus 4 5 ज़ा 20, तो 5x और प्लस का 6 क्योंकि 4 6 ज़ा होता है 24। तो यहाँ पर इसे p of x के इक्वल कर देंगे तो ये हो जाएगा x cube minus 2x square minus 5x plus 6, ठीक है। अब हमने डिवाइजर्स निकालने हैं किसके, 6 के। So the Divisors of 6 are plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3, then 4 में नहीं, 5 में भी नहीं, then plus minus 6। तो अब हम यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे। सबसे पहले हम पुट करेंगे x is equal to 1, यानी कि p of 1 equal है 1 का cube minus 2 1 square minus 5 1 plus 6। तो ये 1 इसी तरह से रहा, माइनस 2 1 ज़ा 2 माइनस 5 1 ज़ा 5 प्लस 6, ठीक है। तो यहाँ पर 6 और 1 7 हो गए और यहाँ पर माइनस और minus plus but sign minus की, 5 और 2 7, माइनस प्लस कैंसिल तो रह गया 0। That means x minus 1 is a factor of p of x। अब हम इसे डिवाइड करेंगे। सो डिवाइड करने के लिए सबसे पहले डिवाइड का सिंबल, बाहर आ जाएगा x minus 1, अंदर आ जाएगी एक्सप्रेशन जो कि है x cube minus 2 x square minus 5x plus 6। तो सबसे पहले अंदर की फर्स्ट टर्म और बाहर की फर्स्ट टर्म होगी डिवाइड, तो ये हो गए x 3 minus 1 that means x square. तो ये आ गया यहाँ पर एक्स स्क्वायर। अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे x minus 1 से, तो ये हो जाएगा x cube minus x square. तो x cube minus x square, ये प्लस का है माइनस में, माइनस का है प्लस में, तो ये हो गया कैंसिल, प्लस माइनस, तो दो में से जब एक जाएंगे तो रह जाएगा एक्स स्क्वायर, बड़े वैल्यू के साथ माइनस है तो आएगा यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस का 5x उतरेगा, तो यहाँ पर माइनस का एक्स स्क्वायर जब x से होगा तो एक्स स्क्वायर से कैंसिल, तो सिर्फ रह गया माइनस का x, तो यहाँ पर आ गया माइनस का x। अब ये होगा x minus 1 से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का और माइनस माइनस प्लस, तो ये x 1 ज़ा x, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर माइनस का प्लस एक्स इसी तरह से आ गया, ये माइनस का है तो प्लस में, ये प्लस का है तो माइनस में, ये होगा कैंसिल। अब यहाँ पे माइनस माइनस प्लस साइन आएगा माइनस का और ये हो जाएंगे 6x, क्योंकि 5x और 1x 6x। अब प्लस का 6 उतरा तो यहाँ पर अब 6x है अंदर और बाहर है x, तो x x से कैंसिल, तो रह गया माइनस का 6। अब इस 6 को हम मल्टीप्लाई करेंगे x minus 1 से, तो ये हो जाएगा 6x minus plus minus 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 plus 6, तो ये माइनस का 6x plus का 6, माइनस का है प्लस का कैंसिल, प्लस का है माइनस का कैंसिल। तो क्या आया है इसका answer, x cube minus 2x square minus 5x plus 6 is equal to x minus 1, और जो डिवाइड का आंसर आया है x square minus x minus 6, तो यहाँ पर x minus 1 इसी तरह से रहेगा।
और यहाँ पर x square minus का x है तो हम इसे माइनस का 3x plus का 2x करें तो जब 3 में से 2 जाएंगे तो माइनस का 1x बचेगा क्योंकि बड़े वैल्यू के साथ माइनस है, then minus का 6, तो यहाँ पर x minus 1। इसी तरह से कॉमन लेंगे तो कॉमन हम अगर x को लें तो यहाँ पर x minus 3 आ गया क्योंकि बाहर x मौजूद है तो ऊपर का एक x आया और 3 आ गया। फिर यहाँ पर हम लेंगे 2 को कॉमन तो x आ गया, प्लस माइनस माइनस और 2 के टेबल में 6 3 पे आता है तो x minus 3, तो यहाँ पर x minus 1 और x minus 3 common और x plus 2। अगर हम सवाल को देखें तो हमारा सवाल था 4x cube minus 8x square minus 20x plus 24 is equal to 4 common लिया था और x minus 1, x minus 3 और x plus 2, ठीक है। तो अब हमने देखना है कि कॉमन फैक्टर कौन से हैं, ठीक है। तो कॉमन फैक्टर्स यहाँ पर है x plus 2 और x plus 3, यहाँ पर है x plus 2 और x plus 3 नहीं x minus 3 है, तो इसका मतलब कि यहाँ पर हम 2 को कॉमन लेंगे और x minus 1 और x plus 2, ठीक है। तो अब इसे सॉल्व करेंगे तो ये 2 रहा और यहाँ पर ये x minus 1 और x plus 2 है, तो हम इसे कर देंगे यहाँ पर x square plus 2x multiply कर रहे हैं यहाँ पर, फिर माइनस x minus 2, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा 2 कॉमन। इसी तरह से अब अंदर ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस का x minus का 2, ठीक है, क्योंकि 2x में से x चला गया, x बचा और माइनस का 2, इसी तरह से फिर यहाँ पर ये हो गया 2x square multiply हो गया plus 2x minus 2 2 ज़ा 4 आंसर। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन, थोड़ा सा लेंथी था बट अगर आप इसे आराम से साइंस को ध्यान में रख के करेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। उम्मीद करती हूँ आज के लेक्चर आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को कर दें Subscribe, साथ ही अपने क्लासमेट्स एंड फ्रेंड्स से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।